हेलो फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम लोग Method of Reduction study करेंगे। तो Method of Reduction होता क्या है? मान लीजिए कि आपको कोई बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा इंटीग्रेंड दे दिया गया है। मान लीजिए कि ऐसा कुछ दे देता है sine to the power n x d x. अब ये उतना कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं है, इससे भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपको अभी आगे मिलेंगे। तो इसको अगर इंटीग्रेट करना है, और n क्या है, n positive integer है, यानी कि क्वेश्चन ये कह रहा है कि sine to the power n x d x where n is a positive integer, इसको इंटीग्रेट करो। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या तरीका हो सकता है? आप इस इंटीग्रल को रिड्यूस करिए n के छोटे पावर्स में, यानी कि आपको मान लीजिए कि पूछा है कि बताओ तो बेटे sine to the power hundred x d x इसका क्या इंटीग्रल होगा, तो आप बोलिएगा कि अच्छा मुझसे sine to the power hundred power का पूछा है तो मैं इसको रिड्यूस कर देता हूँ sine to the power ninety eight का, फिर 98 से भी रिड्यूस करके मैं sine to the power 96 पे आ जाता हूँ। तो रिड्यूस करते करते आप साइन स्क्वायर एक्स पे पहुँच जाइएगा या sine to the power zero x पे पहुँच जाइएगा। तो उसको तो सॉल्व करना बहुत आसान होता है ना, बिल्कुल सही बात है। तो Method of Reduction यही कहता है कि अगर आपको कोई एक ऐसा कॉम्प्लिकेटेड सा इंटीग्रेंड दे रखा है जिसको आप आसानी से इंटीग्रेट नहीं कर पा रहे हैं, और वो जो इंटीग्रेंड है वो किसी पैरामीटर पे भी डिपेंड कर रहा है, एन हो सकता है, यहाँ पर देखिए एक सिंगल पैरामीटर है, लेकिन अगर क्वेश्चन कुछ ऐसा रहता sine to the power m x into cos to the power n x d x, तो क्या हो गया, डबल पैरामीटर हो गया, हो गया ना, एम भी एक पैरामीटर है, एन भी पैरामीटर है। तो इस तरह के पैरामीटर पे इंटीग्रेंड डिपेंड कर रहा है। तो आप Method of Reduction में क्या करते हैं कि धीरे-धीरे उस पैरामीटर को रिड्यूस करते जाते हैं। बहुत हाई पावर है, 100 है, 1000 है, तो 1000 से घटा करके 990, फिर 980, 970, ऐसे नीचे आते जाइए। तो ये जो Method of Reduction है बहुत ही पावरफुल मेथड है। अभी हम लोग इनडेफिनिट इंटीग्रेशन में स्टडी कर रहे हैं, आगे जब डेफिनेट इंटीग्रल स्टडी करेंगे तो वहाँ भी मैं इसके खूब सारे एग्जाम्पल्स आपसे करवाऊंगा। इसी से रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट है जिसका एक बहुत ही नया नाम मैंने दिया है, कॉन्सेप्ट ऑफ कजन इंटीग्रल्स, जो मैं आगे आपको अगले लेक्चर्स में पढ़ाऊंगा। तो अभी हम लोग देखते हैं कि Method of Reduction का यूज़ करके इस तरह के इंटीग्रेंड जो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हैं या जिनके इंटीग्रेंड में हायर पावर्स है उसको कैसे इंटीग्रेट किया जाता है। इंटीग्रेंड में हायर पावर्स है, इस हायर पावर को ही हम लोग Method of Reduction से रिड्यूस करते हैं। तो ये जो रिडक्शन का नाम है ना, वो इस पावर को रिड्यूस करने से आया रिडक्शन। तो इसको मैं रिड्यूस करते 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 इसको 0 या 2 या 1 पे ले आऊंगा घसीट के। एन मान लीजिए कि 100, 1000, 10 बिलियन कुछ भी हो सकता है। तो इस एन को मैं रिड्यूस करते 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 घसीट के मैं इसको वन या ज़ीरो पे ले आऊँगा। तो इसलिए इस मेथड का नाम पड़ा Method of Reduction. तो देखो बच्चों ये कैसे काम करता है ये मेथड। आपको इंटीग्रेट करना है sine to the power n x d x. अब आप देख रहे हैं कि इंटीग्रेट में तो भैया एक ही फंक्शन है, तो आप तो देख रहे हैं कि इंटीग्रेट में तो एक ही फंक्शन है, ये एक ही फंक्शन है लेकिन अपने अंदर तो खूब सारा पावर छिपा के बैठा है ना, sine to the power n x है। तो इसको अगर मैं थोड़ा सा ब्रेक करके लिखूं तो ऐसे लिख सकता हूं, sine to the power n minus one x into sine x d x, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब आप इस साइन एक्स को अगर सेकेंड फंक्शन मान लें, सेकेंड फंक्शन इसको क्यों मानेंगे, क्योंकि इस साइन एक्स को इंटीग्रेट करना आसान है। अगर आप इस sine to the power n minus one को सेकेंड मान लेंगे तो अगले ही स्टेप में बच्चों इसको इंटीग्रेट कैसे करोगे। तो याद कीजिए मैंने क्या बताया था इंटीग्रेशन में पार्ट्स में, इसलिए रटवाया था, और सिर्फ मैं आईलेट के भरोसे नहीं रहता हूँ। आईलेट के भरोसे क्यों नहीं रहना चाहिए, क्योंकि देखिए अब इसमें क्या होगा, अगर आप आईलेट के भरोसे हैं तो दोनों फंक्शन तो ट्रिगोनोमेट्रिक है, किसको फर्स्ट लीजिएगा किसको सेकंड लीजिएगा पता ही नहीं चलेगा। तो हमेशा मैंने समझाया था, क्या समझाया था कि अगर आपके पास दो फंक्शन है, देखिए जैसे यहाँ पे ये एक फंक्शन दूसरा फंक्शन, तो जिसको आप आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं उसको लो तुम सेकंड फंक्शन। तो साइन एक्स हो गया सेकंड फंक्शन। तो साइन एक्स को सेकंड फंक्शन मानते हुए हम लोग इस इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स को करते हैं। ये जो है ये फर्स्ट फंक्शन हो गया, तो ये एज it is आ जाएगा। तो आ जाओ भाई तुम, तो ये हो जाएगा sine to the power n minus one x. Sine x को इंटीग्रेट करिएगा तो क्या होगा, माइनस कॉस एक्स। तो चलो भाई तुम भी आ जाओ। अब ये माइनस क्या हो जाएगा, इस चीज़ को डिफ्रेंशिएट करना होगा फर्स्ट फंक्शन को, तो क्या हो जाएगा n minus one into sine to the power n minus two into cos x. तो लिख दो यहाँ पे, ये हो जाएगा n minus one into sine to the power n minus two x, cos x आएगा, और एक और कॉस एक्स ये वाला है तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स। और यहाँ से देखिए ये माइनस यहाँ पर है और ये माइनस ऑलरेडी है, तो ये दोनों माइनस मिलकर के प्लस हो जाएगा। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में हम लोग यहाँ तक पहुँच गए। यहाँ तक क्लियर होगा सबको, किसी को कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। बहुत सिंपल सारे स्टेप्स हैं, ये जनरली बहुत सारे बुक्स में रहता भी है, बस मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आपको इसका कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाए। और ये सब फॉर्मूला कभी डिराइव करने को नहीं आएगा, ना डायरेक्टली फॉर्मूला पे बेस्ड कोई क्वेश्चन आएगा, लेकिन ये मेथड आपको समझ में आना चाहिए, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि अगर इस तरह का टू the power N वाला कोई टर्म हो तो उसमें हम लोग Method of Reduction या इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स कैसे यूज करते हैं। तो अगले स्टेप में क्या करेंगे, ये वाला चीज़ जो फर्स्ट टर्म है ये तो एज it is रह जाएगा। ये जो कॉस स्क्वायर एक्स है, क्यों ना मैं इसको one minus sine square x कर दूं, बिल्कुल कर सकता हूं। ये करने से देखिए क्या फ़ायदा होगा। फ़ायदा ये होगा कि ये साइन स्क्वायर एक्स इस sine to the power n minus two से जब मल्टीप्लाई होगा तो मुझे फिर से sine to the power n x d x ऐसा मिल जाएगा। यानी कि मुझे एक इंटीग्रल राइट हैंड साइड में भी मिल जाएगा जो लेफ्ट हैंड साइड से मिलता जुलता है। तो इसको हम लोग लेफ्ट हैंड साइड भी ले जा सकते हैं, बिल्कुल ले जा सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। और एक इंटीग्रल मिलेगा जो sine to the power n minus two के टर्म्स में होगा। तो पावर तो यहाँ पे घटा ना, वही मेरा मेन एम था Method of Reduction में कि किसी तरह ये जो साइन का पावर एन है, इस एन को किसी तरह घटा दो। तो देखिए मैंने पावर को तो यहाँ पर एन से घटा करके एन माइनस टू कर दिया। तो सेकेंड स्टेप में आप ये करिए, कॉस स्क्वायर एक्स की जगह one minus sine square x करिए, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one minus sine square x into d x, ये सब तो रहेगा ही। तो जब ये मल्टीप्लाई होगा one d x sine to the power n minus two, तो एक इंटीग्रल इधर रह जाएगा sine to the power n minus two, और ये साइन स्क्वायर एक्स और ये sine to the power n minus two, ये दोनों मिल करके फिर से हो जाएगा sine to the power n x d x. इसको हम लोग I N लिख देते हैं क्योंकि I N लिखने से थोड़ा सा आइडिया मिल जाता है ना कि ये एनथ पावर का इंटीग्रल है। तो हम लोग इसको ऐसे लिख दें कि I N is equal to क्या हो जाएगा, ये वाला चीज़ तो एज it is आ जाएगा, प्लस यहाँ पर हो जाएगा n minus one into integral, ये अब क्या हो जाएगा देखिए sine to the power n minus two x d x ये रह जाएगा, और इधर हो जाएगा minus n minus one into sine to the power n x d x. तो ये स्टेप कैसे आया सबको क्लियर होना चाहिए। कॉस स्क्वायर एक्स को हमने ऐसे ब्रेक कर दिया था one minus sine square x में, तो ये चीज़ आ गया। तो अब आप इस sine to the power n x को उठा करके इधर ले जाइए, ये बेसिकली क्या है, ये तो I N हो गया ना, और इधर है माइनस एन माइनस वन, तो ये इधर आकर के क्या हो जाएगा, मिल करके ये मिल करके बन जाएगा एन आई एन। तो n I n is equal to क्या हो जाएगा, this thing plus n minus one ये, और ये क्या है, ये है I N minus two. तो अब हम लोग ऐसे इसको सिंप्लीफाई करके लिख दें, कैसे लिख सकते हैं, n times I n this is equal to, अब ये वाला चीज़ तो रहेगा ही, sine to the power n minus one x into minus cos x, ये महाशय तो रहेंगे ही, plus n minus one into I n minus two. यानी कि I N को एनथ पावर के इंटीग्रल को हमने किसके टर्म्स में लिखा, एन माइनस टूथ पावर, यानी कि पावर को हमने घटाया, जो हम लोग चाहते थे कि पावर रिड्यूस हो तो वो हमने रिड्यूस कर दिया। तो ये रिलेशन आ गया between I N, nth power के इंटीग्रल और एन माइनस टूथ पावर के इंटीग्रल के बीच में। अब ये इतना सुंदर तो नहीं लग रहा है, ये सुंदर कब हो जाएगा अगर मैं इस इंटीग्रल को बिटवीन टू लिमिट्स इंटीग्रेट करूं। किस किस लिमिट के बीच में, मान लीजिए कि ये इंटीग्रल आपको फाइंड करना था between limit zero to pi by two, तो zero to pi by two के बीच में अगर करिएगा तो देखिए ये वाला जो टर्म है ना ज़ीरो हो जाएगा। कैसे? ज़ीरो पे तो साइन एक्स ज़ीरो होना ही है तो ज़ीरो हो गया, और पाई बाई टू पे कॉस एक्स ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि दोनों लिमिट पे ये वाला टर्म ज़ीरो हो गया। तो अगर अभी जो मैं चीज़ कर रहा था ना, क्या कर रहा था कि इंटीग्रल कर रहा था sine to the power n x d x, लेकिन मैंने लिमिट नहीं दिया था क्योंकि मैं इनडेफिनिट इंटीग्रेशन की बात कर रहा था। लेकिन अगर आप इसमें लिमिट बैठा देते हैं कि ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में अगर आप इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, ये वाला जो कबाब में हड्डी बना हुआ है ना, ये अपने आप चुपचाप से ज़ीरो हो जाएगा। ये ज़ीरो हो गया तो देखिए आपको कितना सुंदर एक रिलेशन मिल जाएगा। ये रिलेशन मिल जाएगा कि I n this is equal to n minus one by n into I n minus two. तो देखिए ये रिलेशन हमने फाइंड कर लिया। और ये I N क्या है? I N है integral from zero to pi by two, किसका integral? Sine to the power n x d x का, ठीक है, इसका ये इंटीग्रल है। इसी तरह हम लोग reduction formula cos to the power n x में भी लगा सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है, एग्जैक्टली सब कुछ सेम होगा। उसका भी अगर आप limit zero to pi by two लीजिएगा तो इसी जगह पर पहुंच जाइएगा। तो ये हुआ reduction formula for sine to the power n x या cos to the power n x, where limit of integration is from zero to pi by two. अब अगर यहाँ तक हम लोगों ने डिराइव कर लिया है तो इससे आप एक चीज़ देख सकते हैं कि ये जो n है वो n minus two पे डिपेंड करता है, और ये जो n minus two है वो किस पे डिपेंड करेगा? सिंपल सी बात है ना, n अगर n minus two पे डिपेंड कर रहा है तो I n minus two किस पे डिपेंड करेगा? ये n minus four पे करेगा। n minus four किस पे डिपेंड करेगा? n minus six पे डिपेंड करेगा। यानी कि अगर n मान लीजिए कि इवन है, मान लेते हैं कि आई हंड्रेड हमें पता करना है, तो आई हंड्रेड जो है वो आई नाइन्टी एट पे डिपेंड करेगा, नाइन्टी एट वाला नाइन्टी सिक्स पे, नाइन्टी सिक्स वाला नाइन्टी फोर पे, और करते करते फाइनली वो आई ज़ीरो पे डिपेंड करेगा। यानी कि एक रिकर्सिव रिलेशन आप लिख सकते हैं I n, I n minus two, I n minus four सबके बीच में। तो अगर एन इवन है तो ये रिकर्सिव रिलेशन होते होते कहाँ पे टर्मिनेट करेगा? ये टर्मिनेट करेगा आई ज़ीरो पे। तो देखिए अभी हम लोगों ने क्या फाइंड किया, हम लोगों ने फाइंड किया है I N. I N क्या है? Integral zero to pi by two, किसका इंटीग्रल है? Sine to the power n x d x, इसका इंटीग्रल है। तो आई ज़ीरो क्या हो जाएगा? आई ज़ीरो में आपको क्या करना पड़ेगा? Sine to the power zero यानी कि वन, यानी कि ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में वन डी एक्स का इंटीग्रल, ये क्या हो जाएगा? पाई बाई टू, यानी कि सीधे सीधे लिखो ना I zero is equal to pi by two. और I one क्या हो जाएगा? I one में आपको क्या करना पड़ेगा?
Sine x d x. Sine x d x का इंटीग्रल आप लेंगे zero to pi by two के बीच में, तो बहुत सिंपल है, I one की वैल्यू आ जाएगी वन। और अभी हमने Method of Reduction से ये फाइंड कर लिया है कि I n is equal to n minus one by n into I n minus two. तो अब मान लीजिए कि अगर एन इवन इंटीजर है तो क्या हो जाएगा, I N के केस में n minus one by n करिएगा, ये सीरीज चलेगा। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, I n minus two find करने जाएंगे तो क्या हो जाएगा, एन माइनस थ्री यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर एन माइनस टू हो जाएगा। और होते होते ये कहाँ पे टर्मिनेट करेगा, एन अगर इवन है तो वो टर्मिनेट करेगा आई जीरो पे, यानी कि वो पाई बाई टू पे टर्मिनेट कर जाएगा। यानी कि आपको एक फॉर्मूला मिल गया, कौन सा फॉर्मूला, कि अगर एन इवन है तो I N की वैल्यू क्या हो जाएगी, n minus one by n into n minus three by n minus two. ऐसे ही आप रिड्यूस करते जाइए करते जाइए, लास्ट में ये पाई बाई टू पर आके टर्मिनेट कर जाइएगा। और अगर एन ऑड है तो क्या होगा, तो भी ऐसा ही स्टार्ट होगा, I N क्या हो जाएगा, n minus one by n होगा, फिर n minus three by n minus two. शुरुआत में सब कुछ वही रहेगा, लास्ट में ये टर्मिनेट कहाँ पे होगा, अगर एन ऑड है तो देखिए क्या होगा, मान लीजिए कि एन 99 है तो आई 99 किस पे डिपेंड करेगा, 97 पे, 97 वाला डिपेंड करेगा 95 पे, 95 वाला डिपेंड करेगा 93 पे। तो अल्टीमेटली ये सीरीज कहाँ पे टर्मिनेट करेगा, 1 पे, क्योंकि 1 ऑड है ना, तो I one क्या हो जाएगा, 1। तो यहाँ पे लिख दो भाई 1। तो देखिए हमने एक फॉर्मूला डिराइव कर दिया कि एन अगर इवन हो तो I N की वैल्यू ये हो जाती है, एन अगर ऑड हो तो I N की वैल्यू ये हो जाती है। और I N क्या है, sine to the power n x d x, इसका integral from zero to pi by two. अब इसी फॉर्मूले को कहते हैं वॉलीज फॉर्मूला। तो क्या आपको ये फॉर्मूला रटना है, वॉलीज फॉर्मूला? बिल्कुल नहीं रटना है, कोई इसको रटने की ज़रूरत नहीं है। इस फॉर्मूले को रटना बेवकूफ़ी वाला काम है। आज तक मैंने कोई क्वेश्चन नहीं देखा है जेईई एडवांस लेवल का जो इस फॉर्मूले पर बेस्ड हो। फिर आप कहेंगे कि आपने डिराइव क्यों किया? डिराइव मैंने इसलिए किया ताकि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड कभी भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि अच्छा I N ऐसा है, I N minus two ऐसा है, तो बताओ तो दोनों में क्या रिलेशन होगा। कुछ कुछ घुमाकर आपसे पूछ सकता है। कभी हो सकता है कि लिमिट को जीरो से पाई बाई टू नहीं करके पाई बाई थ्री से टू पाई बाई थ्री कर दें, तो उस केस में जो बीच में कबाब में हड्डी वाला टर्म है वो कैंसिल आउट नहीं होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। डायरेक्टली ये फॉर्मूला कभी नहीं आएगा, तो ये वाली वाली फॉर्मूला कभी मत रटिए। सारे कोचिंग के टीचर्स इस फॉर्मूले को रटवा देते हैं, घोटवा देते हैं कि घोट लो बेटा, इसका कभी भी कोई यूज़ नहीं है। आगे जब हम लोग डेफिनेट इंटीग्रल पढ़ेंगे तो वहाँ भी कुछ बच्चे इसको रटने लगते हैं, इसको मत रटिए। अगर आपको रटना ही है ना तो इससे एक रिलेटेड कॉन्सेप्ट होता है जिसको कहते हैं beta function and gamma function. अब वो बीटा एंड गामा भी सिलेबस में नहीं है, लेकिन एटलीस्ट जो बीटा फंक्शन और गामा फंक्शन का यूज़ करके sine to the power n x या cos to the power n x d x का इंटीग्रल आता है, वो थोड़ा सा कम खिचर पिचर वाला नोटेशन होता है, उसमें इवन के लिए अलग और ऑड के लिए अलग नहीं रटना पड़ता है। तो उस बीटा एंड गामा फंक्शन को भी रटने की जरूरत नहीं है, वो भी सिलेबस में नहीं है।
आज तक मैंने कोई क्वेश्चन नहीं देखा है जेई एडवांस्ड का जो बीटा एंड गामा फ़ंक्शन पे पूछा गया हो। लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि सारे टीचर्स जो है ना लिमिट को स्ट्रेच करते जा रहे हैं, बीटा फ़ंक्शन गामा फ़ंक्शन पता नहीं कहाँ कहाँ घुसते जा रहे हैं। ये सब पे अपना टाइम वेस्ट मत करिए। हाँ, कॉन्सेप्ट जरूर समझ लीजिए कि ये सब चीज़ कैसे आता है। कैसे आता है, बस दो फंडे हैं, method of reduction and integration by parts. तो ये तो भाई सिलेबस में है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स तो है, और Method of Reduction उसी का एक ऑफशूट है, उसी का एक निकला हुआ ब्रांच है, तो वो भी पूछ सकता है। लेकिन ये वली फार्मूला जली फार्मूला इन सब के चक्कर में मत पड़िए। बीटा फंक्शन गामा फंक्शन इसका भी कोई खास यूज़ नहीं है। अगर आपको रटना ही है तो बस ये वाला ठीक है, sine to the power n x into cos to the power m x का बीटा फंक्शन का यूज़ करता हुआ एक फॉर्मूला होता है जो मैं आगे डेफिनेट इंटीग्रल में पढ़ा दूंगा, ऑलमोस्ट हर बुक में आजकल रहता है, उसको रट लीजिए, लेकिन उसका भी कोई खास यूज़ नहीं है। तो ये समझ में आ गया कि ये वलीज फॉर्मूला कहाँ से आया, ऐसे आया Method of Reduction से और इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स से आया। और ये जो फॉर्मूला हमने sine to the power n x के लिए डिराइव किया है, exactly same formula cos to the power n x के लिए भी आ जाता है इसी मेथड से। सब कुछ लगभग सेम रहता है, कोई खास अंतर नहीं होता है। तो ये तो हो गया Method of Reduction का यूज करके sine to the power n x या cos to the power n x का, का एक्सप्रेशन डिराइव करना। अब रिडक्शन फॉर्मूला में और भी तरह तरह की चीज़ें होती हैं। आप tan to the power n x का भी रिडक्शन फॉर्मूला बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। मैं अभी उसको डिराइव करता हूँ। तो मान लीजिए आपको इसका रिडक्शन फॉर्मूला निकालना है tan to the power n x d x. तो इसको कैसे करिएगा, tan to the power n x है ना, तो इसको दो पार्ट में ब्रेक कर दीजिए। ऐसे लिख देते हैं tan to the power n minus two x और दूसरा हो जाएगा tan स्क्वायर एक्स। अब इस tan स्क्वायर एक्स को हम लोग लिख सकते हैं sec square x minus one, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ तक क्लियर होगा। तो ये क्या हो जाएगा, पहला इंटीग्रल हो जाएगा tan to the power n minus two x into sec square x d x. अब पहले इंटीग्रल के लिए आप ये कर सकते हैं कि t is equal to tan x assume कर लीजिए, तो डी टी क्या हो जाएगा sec square x d x. तो sec square x d x तो आपके पास है ही, तो वो डी टी बन गया। और ये क्या हो जाएगा t to the power n minus two. तो इसको हम लोग ऐसे लिख दें t to the power n minus two into d t minus ये वाला चीज़ तो रहेगा ही tan to the power n minus two x d x. तो t is equal to tan x हम लोग अगर सब्स्टिट्यूट कर लें तो जो पहला इंटीग्रल है वो क्या बन जाएगा t to the power n minus two into d t minus दूसरा इंटीग्रल हो जाएगा tan to the power n minus two x d x. और जिस इंटीग्रल को हमें फाइंड करना है उसका नाम हमने I N दे दिया है। I N इसलिए क्योंकि ये एन पैरामीटर पे डिपेंड कर रहा है। तो I N को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं t to the power n minus two d t minus tan to the power n minus two x d x. यहाँ तक क्लियर होगा सबको। अब इसको इंटीग्रेट करना बहुत आसान है। इसको इंटीग्रेट करिएगा तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा t to the power n minus one divided by n minus one, और ये चीज़ क्या है, ये तो हो जाएगा I n minus two and this is equal to I n. तो हमने I N और I N minus two में एक रिलेशन डिराइव कर लिया, यानी कि हमें पता करना था कि tan to the power n x d x क्या होता है। तो देखिए इस एन पावर को रिड्यूस करके हम लोग एन माइनस टू पे खींच के ले आए, तो यही हुआ Method of Reduction. तो ये कैसे हुआ, बहुत सिंपल तरीका था। यहाँ पर आपको दे रखा था tan to the power n x, इसमें से आपने tan to the power n minus two को अलग किया और tan square x आया। इस tan square x को आपने sec square x minus one लिखा। सेक स्क्वायर एक्स जो होता है वो tan x का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट होता है, तो पहला टर्म ये बन गया, दूसरा टर्म में हो जाएगा minus tan to the power n minus two x d x, तो ये रिलेशन डिराइव हो गया। एग्जैक्टली सेम मेथड से आप cot to the power n x d x इसका भी रिडक्शन फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं। और ये सब फॉर्मूला आपको ना तो याद करने की ज़रूरत है ना रटने की ज़रूरत है। एग्ज़ाम में ऐसे कभी नहीं आएगा। एग्ज़ाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको एक लाइन में इसको डिराइव करना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह के कितने रिडक्शन फॉर्मूले आप याद करेंगे, पचासों ऐसे रिडक्शन फॉर्मूले होते हैं। Sine to the power n x का हो जाता है, tan to the power n x का हो जाता है, आगे कुछ बच्चे log x to the power n वो सब भी याद कर लेते हैं। तो वो सब करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कॉन्सेप्ट समझो ना कि वो वाला फॉर्मूला आता है तो किस मेथड से आता है। जनरली सब में यही दो तीन मेथड लगता है, या तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, इसमें देखिए इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स नहीं लगा है, इसमें क्या लगा है कि tan to the power n x को हमने ब्रेक कर दिया है, दो टुकड़ों में कर दिया है। तो जनरली या तो इस तरह का कोई मैनिपुलेशन काम में आता है या इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगता है। अब इसी आइडिया पे बेस्ड एक बहुत अच्छा प्रॉब्लम है। If I n is equal to zero to pi by four tan to the power n x d x then show that I n plus I n minus two is equal to one by n minus one and deduce the value of I five. तो देखिए ये I N और I N minus two में रिलेशन तो मैंने पहले डिराइव कर लिया है। अब इसमें दे रखा है कि ये जो लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन है zero to pi by four है, तो इस टर्म में जब आप limit zero to pi by four रखिएगा तो क्या हो जाएगा, टी तो टेन है तो इसको हम लोग टेन लिख दें, tan to the power n minus one x कर देते हैं। तो ये रिडक्शन फॉर्मूला है, ये वाला जो है ना ये रिडक्शन फॉर्मूला है। तो अब इस क्वेश्चन में लिमिट क्या है, zero to pi by four है, तो zero to pi by four जब आप इसमें लिमिट रखिएगा तो ज़ीरो पे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, पाई बाई फोर पे वन हो जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं I n plus I n minus two this is equal to one by n minus one. यही आपको प्रूव करना था। अब आपसे क्या पूछा है, आई फाइव की वैल्यू पूछा है। तो आई फाइव की वैल्यू कैसे निकालिएगा, बहुत सिंपल है। आई फाइव की जो वैल्यू है वो I three के वैल्यू पे डिपेंड करेगी। तो हम लोग लिख सकते हैं I five is equal to one by four माइनस I three, ठीक है। अब I three क्या हो जाएगा, I three हो जाएगा वन बाई टू, क्योंकि देखिए I three की जब हम लोग बात करेंगे तो एन की जगह थ्री रखिएगा तो यहाँ एन माइनस वन में टू आ जाएगा, क्योंकि रिलेशन तो ये आ गया ना। I three is equal to क्या हो जाएगा, one by two minus I one, और I one की वैल्यू आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि I one क्या हो जाएगा, integral tan x d x. Tan x d x का इंटीग्रल क्या होता है, log sec x. Log sec x में आप zero to pi by four limit लगा दीजिए तो आपको I one की वैल्यू मिल जाएगी। I one की वैल्यू यहाँ पर आपको मिलेगी I one is equal to L N root two, तो I three क्या हो जाएगा, one by two minus L N root two, तो इसको आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दीजिए तो ये आई फाइव की वैल्यू हो गई one by two L N two minus one by four. तो इसी तरह से बहुत सारे रिडक्शन फॉर्मूले होते हैं। मान लीजिए कि आपको ये दे रखा है x to the power m L N x to the power n d x, इसका रिडक्शन फॉर्मूला फाइंड करो, तो इसको भी आप फाइंड कर सकते हैं। इसको आप लीजिएगा सेकेंड फंक्शन, इंटीग्रेशन में पार्ट्स करना होगा, इसको लीजिएगा फर्स्ट फंक्शन, इसमें तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है क्योंकि आईलेट रूल से हमें पता है कि एल एन को फर्स्ट फंक्शन लेना है। वैसे भी आप देख रहे हैं कि L N x to the power n है तो इसको इंटीग्रेट करना तो भी बहुत मुश्किल होगा। X to the power m को तो हम लोग इंटीग्रेट कर सकते हैं और इसका नाम हम लोग कुछ दे दें तो इसका नाम हम लोग कर देते हैं I am N, क्योंकि ये दो पैरामीटर पे डिपेंड कर रहा है। तो I am N क्या हो जाएगा, इसमें जब आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स करिएगा तो ये हो जाएगा L N x to the power n तो पहला टर्म रहेगा ही, x to the power m को इंटीग्रेट करेंगे तो हो जाएगा x to the power m plus one by m plus one minus ये क्या हो जाएगा, अब ये चीज़ एज it is आ जाएगा x to the power m plus one by m plus one. अब इसको जब डिफ्रेंशिएट करिएगा तो ये हो जाएगा n L N x to the power n minus one हो जाएगा और एक वन बाई एक्स आएगा। अब ये जो वन बाई एक्स है वो इसको कैंसिल करेगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, x to the power m. तो जो सेकेंड टर्म आएगा उसको मैं आगे लिख देता हूँ, ये हो जाएगा minus one by m plus one और यहाँ पर एन आ जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा x to the power m into L N x to the power n minus one और डी एक्स तो सब जगह रहता ही है। तो देखिए अभी हमने इसका रिडक्शन फॉर्मूला में क्या देखा कि जो I am N है वो रिड्यूस होकर के क्या हो जाएगा, I am तो ये रहा ही, यहाँ पर देखिए पावर रिड्यूस हो गया, एन माइनस वन रिड्यूस हो गया ना। तो देखिए हम लोग स्टार्ट किए थे x का पावर m और एल एन एक्स का पावर n, यहाँ से स्टार्ट किए थे। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स करने से क्या फ़ायदा हुआ कि अगले स्टेप में जो हमें मिला वो है x to the power m और एल एन एक्स का पावर एन माइनस वन, यानी कि इसका पावर रिड्यूस हुआ। तो इस तरह के पचासों क्वेश्चन होते हैं Method of Reduction पे बेस्ड। आपको इन सबको याद बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ कॉन्सेप्ट समझना है कि अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आ गया और आपको n वाले पावर में जो इंटीग्रल है उसके वैल्यू और n minus one का जो पावर है उस इंटीग्रल का वैल्यू, उन दोनों में अगर कोई रिलेशन पूछ रहा है तो रिलेशन वो कैसे डिराइव करिएगा, ऐसे डिराइव करिएगा। तो ये होता है Method of Reduction. अब इस मेथड को हम लोग आगे जब हम लोग डेफिनेट इंटीग्रल स्टडी करेंगे तो वहाँ भी इसको स्टडी करेंगे। Method of Reduction पे बेस्ड ये चार प्रॉब्लम है, इनको आप अटेम्प्ट करिए। पहला प्रॉब्लम तो मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर दिया है, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये तीन अच्छे प्रॉब्लम्स हैं, इनको आप खुद से ट्राई करिए। अगले वीडियो में मैं इनका सोल्यूशन दूंगा।